गुड इवनिंग। आज सब सभी लोग अच्छे अच्छे होंगे। तो चलिए, काफी दिन हो गया, मुझे लगा कि एक बार और आपसे मिला जाए और कुछ न कुछ पे सिखाने का प्रयास किया जाए। तो आज मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा कि बाजार यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहा है। ऑफ कोर्स तुक्का लगाएंगे हम लोग और देखेंगे कि बाजार क्या करता है। जैसे कि पिछली वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा, हमने वहाँ पे जब डिस्कस किया था तो आपको बताया था कि बाजार में कहीं से सेल की संभावना अभी नहीं दिख रही है, क्योंकि मंथली टाइम फ्रेम हमारा बाय में है। तो जब जब मंथली टाइम फ्रेम या हायर टाइम फ्रेम बाय की पोजीशन में होती है तो कोई भी सेल को ऑब्जर्व कर लिया जाता है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि अभी हम लोग सेल नहीं सोचेंगे, सेल जब होगा बाजार में तो बोल के आएगा। ऐसा सेल होता नहीं है कि अचानक से ए, जब मार्केट लगातार दो तीन महीने ऊपर जाए और कुछ भी हो तो वो एकदम बोल के आएगा क्लियरली कि हाँ भाई अब सेल आ गया है, अब आपको डरने की यहाँ जरूरत है। तो वो चीजें होती हैं बाजार में और किस प्रकार आएगा मैंने उसकी भी चर्चा की है। अब यहाँ पे क्या क्या होने की संभावना हो सकती है उस पर हम लोग अपने अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग तुक्का लगाने का प्रयास करते हैं। जिसका लग जाता है तो मैंने कहा था, नहीं लगा तो किसने कहा। एनीवे, तो चलिए आज फिर से लगाते हैं और देखते हैं कि क्या लग पाता है, नहीं लग पाता है। तो वो सब आप जजमेंट करेंगे, हम लोग तो तुक्का ही लगाएंगे और आप लोग देखेंगे कैसे क्या लगता है। और आशा है कि आप लोग भी सीख जाएंगे। मैं कहता हूं कि खुद के तुक्के लगाइए और खुद के पैसे बनाइए, दूसरे का तो सुनना ही नहीं है। बट फिर भी आप लोगों का आग्रह रहता है कि सर आप ही लगाया करो और हमें बताया करो, तो चलो हम आपको बताते हैं। बहुत से चीज़ों पे आर एन डी भी चल रही है, तो मैं देख रहा हूँ क्या क्या हो सकता है बेहतर चीज़ें आप लोगों के लिए। तो चलिए पहले हम बाजार के बारे में डिस्कस कर लें, उसके बाद हम थोड़ी सी आपको लोगों को आज की क्लास में सिखाने का प्रयास करेंगे option के बारे में, खास करके जो option के बायर होते हैं उनके बारे में थोड़ी सी हम चर्चा करेंगे। रीजन क्या है बायर का पक्ष मैं इसलिए ले रहा हूँ कि जो आम आदमी होते हैं, जो इस मार्केट में नए नए आते हैं, वो option के शॉर्ट तो करते ही नहीं है साल दो साल, उन्हें तो बस बाइंग का ही बुखार लगा रहता है, वो बाइंग ही करते रहते हैं और स्लोली स्लोली पैसा लूज करते रहते हैं। समटाइम बना लेते हैं, समटाइम लूज कर लेते हैं। तो बायर को और क्या करना चाहिए जब वो option की बाइंग की साइड में होता है, तो उसमें मैं चर्चा करना चाहूंगा। कुछ hedge किस प्रकार करेंगे छोटे मोटे, तो एक बेसिक टर्म में बताने का प्रयास करूंगा। मुझे लगता है कि इससे एक खास कम्युनिटी को काफी फायदा होगा जिनके पास पैसे काफी कम हैं और करना उन्हें बाइंग है। क्योंकि अगर मैं उन्हें कह दूं कि बाइंग छोड़ दो, अच्छी बात नहीं है, हर समय बाइंग नहीं करनी चाहिए, खास मौके पे करो, या आपकी काफी एक्सपीरियंस हो जाती है, स्किल हो जाती है, इमोशनलेस मनी आपके पास है, तो आप बाइंग करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास बहुत छोटे कैपिटल हैं, पचास हजार लाख रुपए, बीस हजार, पच्चीस हजार, और आप बाइंग करोगे ही, मना करेंगे नहीं करोगे, क्योंकि कैश में जाओगे आपको ज्यादा पैसा नहीं बनता है, उसमें तो लिमिटेड बनेगा, परसेंटेज वाइज ज्यादा बनता है। बट यहाँ तो है कि भाई मैंने Option दस का लिया तो मुझे पचास में बेचना है, बीस में, तो ये वाली खुमारी है तो उनको तो कष्ट थोड़ा होता है। एनीवे मैं बताने का प्रयास करूंगा कि किस प्रकार आप उसमें क्या-क्या देखेंगे बाइंग के समय, क्या करना चाहिए, कहाँ आपकी एसएल होनी चाहिए, तो एक बेसिक टर्म में बता दूंगा जिससे कि कुछ आपको क्लैरिटी हो जाएगी और आने वाले समय में आपको उसका फायदा देखने को मिलेगा। तो चलिए हम पहले आपको समय को ज़्यादा ये नहीं करेंगे और फटाफट ले सक चलते हैं बाजार की ओर। बाजार मीन्स निफ्टी की ओर, इंडेक्स को अगर ये रिएक्ट करेगा तो बाकी सब भी उसी के अनुसार रिएक्ट करने की कोशिश करेगा। तो हमने यहाँ पे मंथली टाइम फ्रेम निफ्टी का यूज किया है, आप देख सकते हैं आपके सामने मंथली टाइम फ्रेम लगा हुआ है। अब ये मंथली टाइम फ्रेम में आप एक नोटिस करने का प्रयास कीजिएगा, यहाँ पे आरएसआई तो स्ट्रेंथ इसका 63 से ऊपर है मंथली टाइम फ्रेम में, बहुत बेहतर है। उसके साथ ही साथ आप वीकली टाइम फ्रेम पे आएंगे, यहाँ भी उसी रेंज में चल रहा है, और उसके बाद डे टाइम फ्रेम में भी जाएंगे तो वहां भी लगभग उसी के आसपास है। तो कुल मिला के कहीं से भी इसमें अभी आपको गिरावट देखने को नहीं मिल रही है, स्ट्रेंथ आपका सही है। ऑफकोर्स मार्केट ऊपर है तो स्ट्रेंथ इसका सही होना चाहिए। अब यहाँ पे एक चीज देखिए कि ये बैंड जो हमारा है ये काफी पतला है, मतलब एक पतला है, देखना है ना, तो फैला हुआ नहीं है, ब्लास्ट कंडीशन में नहीं है, स्टेट कंडीशन में है, पतला है एक रेंज में। जब बार मार्केट रेंज बाउंड होने लगती है तो ये बैंड पतला होता है, चूंकि मंथली टाइम फ्रेम है तो इसकी रेंज भी काफी ज्यादा बिगर है। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो अपर लेवल होता है बोलिंजर बैंड का, एक रेजिस्टेंस की तरह भी काम करता है। याद रखिएगा, यहीं पे बोलिंजर बैंड ब्लास्ट भी होती है और ये रेजिस्टेंस भी होगा। जहां पे ब्लास्ट होगा वही एरिया रेजिस्टेंस का भी काम करता है। चूंकि बैंड को ब्लास्ट होने के लिए काफी ज्यादा वॉल्यूम की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, और वो भी कंटिन्यू वॉल्यूम की आवश्यकता पड़ती है, तब जाकर वो बैंड ब्लास्ट होता है, अन्यथा वो रेजिस्टेंस के काम करेगा और वहां से प्राइस को गिरा देगा। आप मान कर चलो कि 10 बार अगर बैंड के पास प्राइस जाता है 10 टाइम, तो उसमें से 8 टाइम वो गिरा देगा, मतलब वो रेजिस्टेंस की तरफ काम करेगा। इसलिए ये बैंड का सपोर्ट और रेजिस्टेंस काफी ज्यादा कारगर होता है, सबसे ज्यादा ये, उसके बाद मूविंग एवरेज हुआ, फिर प्राइस वाइज हुआ, और उसके बाद आपका ट्रेंड लाइन, ये सबका दौर आ जाता है। बहुत सारे प्रकार के होते हैं, पिछले वीडियो मैंने बताए हैं। तो बेसिक समझिए कि एक रेजिस्टेंस जोन में यहाँ खड़ा है, और वो भी रेजिस्टेंस जोन हमारा मंथली टाइम फ्रेम का है। एक कहता क्या है कि अब अगर बाजार को ऊपर जाना है तो इस मंथली टाइम फ्रेम को ब्रेक करके बैंड को ब्लास्ट कर लो। अब यहाँ दो चीजें हैं, एक तो लाइफ टाइम की हाई भी है और दूसरी यहाँ बैंड की रेजिस्टेंस भी है। तो ये, इसका मतलब क्या है कि बाजार यहाँ थोड़ी देर रुकने का प्रयास करेगा। जैसा कि पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था आपसे और कहा था कि 4-5 वीक ऐसा हो सकता है कि बाजार एक जगह पर रुकने का प्रयास करे।
बाजार पिछले लगभग दो सप्ताह से एक जगह पे घूम रहा है और घूम घूम कर इस प्रकार की फॉर्मेशन बना रही है। तो अब आगे क्या हो सकता है? अब आगे के लिए ये है कि डे टाइम फ्रेम पे 20 एसएमए जब तक ब्रेक ना कर दे, डे टाइम फ्रेम हमारा ये हुआ, ध्यान से यहाँ पे आ जाइए, ये डे टाइम फ्रेम पे चल रहा है तो डे टाइम फ्रेम पे ये जो 20 एसएमए देख रहे हैं, बीच का जो मीडियन लाइन होता है वो 20 एसएमए है, इसे लाइन ऑफ ग्रेविटी भी कहते हैं बोलिंजर बैंड में, जो प्राइस की अपनी ओर आकर्षण करता है, खींचता है और प्राइस वहां पे आके एवरेज करके फिर आगे बढ़ जाता है। ये प्राइस का नॉर्मल कंडीशन होता है चलने का, ठीक है। आप देखेंगे कि एक बार जब ये ब्रेक कर चुका है तो जब जब इसके नजदीक आता है या इसके पास आता है तो फिर ये आगे बढ़ जाता है। तो हम लोग क्या कहेंगे कि बाजार में गिरावट एक अच्छी खासी वाली तब तक नहीं आनी चाहिए जब तक ये 20 एसएमए को ब्रेक करके इसके नीचे दो क्लोज ना कर दे, ठीक है। अगर इसके नीचे दो क्लोज कर देगा तो ये जो रेजिस्टेंस हमारा मंथली टाइम फ्रेम का है ये कहीं ना कहीं कंफर्म होता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो दिखाई देगा तो इसका मतलब ये नहीं कि बाजार में फिर बहुत बड़ी गिरावट हो जाएगी। अब ये बाजार क्या करेगा कि एक नाटक शुरू कर देगा फिर ऐसे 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 वाला, मतलब ये ट्वेंटी एस में तो रहेगा तो ऊपर ही, लेकिन मंथली टाइम फ्रेम है ना तो नाटक बहुत बड़े बड़े होने वाले हैं, तो उतने में धड़कन ऊपर नीचे हो जानी है लोगों की, तो ये बात आप समझ लीजिएगा। लेकिन कुल मिला के है कि बाजार ऊपर ही है, चूंकि हमारा क्वार्टरली सिक्स मंथ और ईयरली टाइम फ्रेम बुलिश है। जो मैंने ईयरली टाइम फ्रेम का trading व्यू पे एक चार्ट भी आपको दिखाया था, पिछले वीडियो जाकर एक बार देख लीजिए या खुद से लगाकर देखिएगा। तो तीनों टाइम फ्रेम बुलिश है और खास करके ईयरली टाइम फ्रेम पे बोलिंजर बैंड का ब्लास्ट चल रहा है हमारे इंडेक्स पे। तो टेक्निकली देखा जाए तो ये हम लॉन्ग रन में काफी बुल ग्रिप में चल रहे हैं। और मैंने जहां तक पाया क्या है कि हमारे यहाँ लगभग 2000 के बाद ये जो बुल मार्केट है ना, ये अपनी कंडीशन चेंज किया है। चेंज क्या किया है कि अब हमारे यहाँ बुल मार्केट आएगी तो फोर टू फाइव ईयर तक हो जाता है, मतलब एक लंबा समय तक रहता है। बट बियर मार्केट आठ दस महीने तक रहा और फिर से कन्वर्ट हो जाता है। तो बियर मार्केट ज्यादा टाइम नहीं लेता है, बट बुल मार्केट लंबा दौर चल रहा है। तो ऑफकोर्स आने वाला टाइम इंडिया का है, इस चीज को माइंड में रखिएगा। तो यही कारण ईयरली टाइम फ्रेम हम लोग का ब्लास्ट चल रहा है पिछले सेवन साल, सेवन ईयर से, सात साल से तो चल ही रहा है। और ईयरली टाइम फ्रेम क्या करता है कि जो पिछले साल का ईयरली क्लोजिंग था उसके ऊपर ईयरली क्लोजिंग होती है, ये भी है। तो ये सारी चीज को अपने नॉलेज बैंक में रख लीजिए, ये आपके काम आएगा। तो रेजिस्टेंस है और अब इसके ऊपर जाना है तो बैंड को ब्लास्ट करना होगा। बैंड ब्लास्ट अगर कर जाता है तो फिर आप ये समझ लीजिएगा कि बाजार में इतनी तेजी से स्पीड आ सकती है कि सभी छोटे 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 शेयर में भी आग लग सकता है वाली स्थिति हो जाएगी। तो हम लोग वेट करेंगे यहाँ पे कि बैंड ब्लास्ट करता है या नहीं करता है, ये कोई नहीं बता सकता है जब तक एक कंफर्मेशन ना दे। टेक्निकली यहाँ पे रेजिस्टेंस पे खड़ा है और अगर ट्वेंटी एस एम ए के नीचे डे टाइम फ्रेम पे दो क्लोज कर जाएगी तो छोटे टाइम फ्रेम पे थोड़े समय के लिए, हो सकता है महीने डेढ़ महीने के लिए एक गिरावट आ जाएगी। ठीक है, तो ये बात आप माइंड में रख लीजिएगा। यहाँ पे कोई लॉन्ग पोजीशन ऊपर के भी बनाने का कोशिश मत कीजिएगा तब तक कि जब तक कि बाजार 18,870 या लाइफ टाइम के ऊपर एक बार क्लोज ना कर दे। जब उसके ऊपर क्लोज कर देगा तो हम फिर देखेंगे ये क्या करना है। और क्लोज भी हमें कम से कम वीकली चाहिए, मंथली इज बेस्ट, मंथली मिल जाए तो सही है, ठीक है, लेकिन वीकली बेसिस तो कम से कम चाहिए अगर ट्रेडर है तो। फिर रेजिस्टेंस को भी मार्क करके रखिएगा। और अगर ये जो कैंडल बन रही है छोटी सी, अगर ऐसी ही पूरे मंथ की यहाँ पे बन जाती है जून की, तो फिर क्या होगा कि बाजार में वो गिरने नहीं देगा आसानी से, फिर इसका लो होगा जो एक सपोर्ट की तरह काम करने लगेगा और हो सकता है कि आने वाले मंथ में इसको ब्रेक कर दे। ये भी थोड़ा सा माइंड में लेकर चलिएगा। लेकिन यहाँ पे कोई एग्रेसिव पोजीशन कॉल साइड में मत बनाइएगा, ये ध्यान रहे। पुट साइड में बनाते हैं तो आपके पास एक छोटा सा एसएल होता है, मतलब सेल साइड में एक एसएल है, तो सबसे बेहतर है कि आप डे टाइम फ्रेम पे हिलेगा मिलेगा का यूज कीजिए, वो सेल में आ जाता है, हिलेगा मिलेगा, आप उसके अकॉर्डिंग प्लान करके चलिए और इसका हाई का एसएल मानकर चलेंगे तो तकलीफ नहीं होगी। hedge कर लीजिएगा, फ्यूचर hedge कर लेंगे, वो ज्यादा बेटर आपको कर सकता है क्योंकि उसके एडजस्टमेंट काफी ईजी है, तो उसको करके चल सकते हैं। ठीक है, अब आपको हम थोड़ी सी option के बारे में बता दें और बता बाजार में एक trading पैटर्न के बारे में बताते हैं। trading पैटर्न क्या है, ह्यूमन इमोशन से जुड़ा हुआ है। अक्सर आप बाजार में किसी भी व्यक्ति को फॉलो करते होंगे, कहीं पे भी सोशल media पे करते हैं या कहीं भी, तो आप एक चीज नोटिस कीजिएगा कि इस बाजार में मूलतः तीन तरह के प्राणी होते हैं। एक ऐसा प्राणी होता है, <laughs> प्राणी इसकी ट्रेडर, जो हमेशा सेल में ही रहता है, मतलब बाजार कितना भी बुलिश हो वो सेल में रहेगा, बाजार ऊपर जाता रहेगा उसके रेजिस्टेंस आते जाएंगे, बाजार ऊपर जाता जाएगा उसके मतलब वो सेल में ही रहेगा। आप उसे कुछ भी पूछो तो वो उसको सेल दिखाई देगा बाजार में, और सेल के ट्रेड में वो व्यक्ति कंफर्ट होता है, उसके व्यू भी सेल साइड में ही होते हैं, वो बाय साइड में शायद ही होता है। एक दूसरा प्राणी होता है जो बुल होता है, एवर बुल, उसे बुल ही दिखाई देता है, बाकी उसे बियर तो दिखाई नहीं देता है, चाहे कि, कितना भी बियर का मौसम चल रहा है। ठीक है, ये दो हो गए, और हर जगह वो ऐसे ही आपको देखने को मिल जाएंगे, सोशल media वगैरह हर जगह मिलेगा। और एक होता है नेचुरल। नेचुरल वो होता है जो चार्ट को देखता है, समझता है, और जैसा बाजार चेंज किया अपने आप को चेंज कर लिया, उसी समय इमीडिएट चेंज कर लिया, तो ये होता है नेचुरल कंडीशन वाले। अब आप देखेंगे कि ये मैं क्यों बता रहा हूं कि बुल और बियर में खासियत है, मैं बता रहा हूं। अब बियर जो है वो लगातार आपको सेल सेल कर रहा है, बाजार ऊपर जा रही है, एक टाइम आएगा कि वो जितने भी बियर हैं वो सब शांत हो जाएंगे, मतलब आपको कहीं भी वो दिखाई नहीं देंगे, कोई बियर दिखाई नहीं देगा, बिल्कुल सन्नाटा होगा, उनकी कहीं से भी लगेगा कि कोई बियर नहीं बोल रहा है। तो उस समय हमें घबराने की जरूरत होती है, क्योंकि बियर जब शांत हो जाता है ना तो कुछ के कुछ ही दिनों के बाद मार्केट में डिस्काउंट सेशन आ जाता है। मैंने ये जो पाया है, सेम बुल साइड में भी है कि बाजार लगातार गिर रहा है, बुल कहेगा every dip is buy, every dip is buy, और एवरी डिप इज बाय करते करते वो थक गया, और बाजार नीचे जा रही है तो समझ लीजिएगा बाजार कहीं ना कहीं से अब ऊपर आने की प्रयास करेगा। सन्नाटा जैसे पसर गया ना बीस पच्चीस दिन या महीने दिन के लिए, तो बाजार अपना ट्रेंड ही चेंज कर लेता है, ठीक है। तो एक इंडिकेटर की तरह भी आप इन लोगों को या ऐसे जो भी ट्रेडर हैं उनको फॉलो कर सकते हैं और इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ यहाँ पे बाजार चेंज करने की कोशिश करेगा। और जैसे ही फिर बाजार में कंडीशन उनके अनुरूप होगा तो फिर बाहर आ जाएंगे और फिर कहेंगे ठीक देखो मैंने कहा था बाजार गिर गया या मैंने कहा था बाजार बढ़ गया। तो इस चीज को आप एक इंडिकेटर की तरह यूज कर सकते हैं उनकी सन्नाटा को, उसका वो शांत होते हैं, ठीक है ना। वो शांत हो जाएंगे तो समझ लीजिए कि बाजार वहां से ट्रेंड चेंज करने की कोशिश करती है। मतलब आपको कहावत है ना कि आखिरी बुल या बियर को जब तक बाजार पकड़ नहीं ले तब तक वो चेंज नहीं होता है, तो वही बात है। तो ऐसे इसको यूज कीजिएगा। अब बात करते हैं option की, थोड़ी सी बस बेसिक बात करेंगे। Option में अक्सर आप लोग देखते होंगे जो बायर है, मैं बायर के लिहाज से आज आपको बताने का प्रयास करता हूं कि क्या क्या चैलेंज आती है बायर को और बायर को क्या देखनी चाहिए, कब घबराना चाहिए, कब क्या करना चाहिए। अगर मान लो कि आप बायर हो, ठीक है, अब अगर आप option के बायर हो तो आपके लिए चैलेंज दो तीन चीज आती है। एक चैलेंज होता है टाइम का, कि आपको टाइम ज्यादा चाहिए, टाइम कम है तो दिक्कत है। दूसरी चैलेंज आती है आपको बाजार की रेंज बाउंड का, अगर बाजार रेंज बाउंड है तो आपको तकलीफ है। और तीसरी एक चैलेंज आती है बाजार का कि अब अप डाउन का, काफी ज्यादा मोमेंटम का, एक नीचे चला गया तेजी से, फिर ऊपर आ गया, फिर नीचे गया, तो चार तीन चार बार कर लिया तो आपका काम हो गया। मैं बायर के संदर्भ में बात कर रहा हूं कि जो आईटीएम और एटीएम के, सॉरी, ओ IT, ATM और ओटीएम के बायर है, आईटीएम के नहीं। आईटीएम में तो फ्यूचर की तरह रिएक्ट करने लगेगा, ठीक है। जो एटीएम एट द मनी और आउट द मनी के जो option की बाइंग करते हैं, मैं उनके पे ये प्रभाव पड़ेगा, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। आईटीएम में डीप आईटीएम होगा तो नहीं पड़ेगा, मिड आईटीएम होगा तो पड़ जाता है, ठीक है, क्योंकि उसमें हवा होगा तो पड़ेगा। तो उनको इन सब चैलेंज को फेस करना पड़ता है और उनको पता ही नहीं चलता है कि मैं क्या करूं। आपने अक्सर सुना होगा कि आप option Buying कर रहे हो तो उसका कोई एसएल नहीं होता है, आपने लिया है तो भाई जीरो मानकर चलो, जीरो और हीरो वाली स्थिति होगी बाइंग के केस में। और कुछ लोग एसएल क्या कहते हैं कि छह रुपए पे लिया है तो तीन रुपए का एसएल, सात रुपए पे लिया तो तीन पचास का एसएल। बट इन सब में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमियां हैं। आपको मैं बता रहा हूं कि जो मेरी एक्सपीरियंस है कि आपको समझना क्या है। मान लो कि आपको किसी भी option को लेना है तो क्या होगा, जैसे मैं आपको एक समझाने का प्रयास करता हूं टाटा मोटर के संदर्भ में, क्योंकि इस पे बहुत ज्यादा लोगों ने मुझसे क्वारी किया था कि सर टाटा मोटर के बारे में बताइए कि आपने उसमें क्या देखा था और क्या क्या हुई थी, और मैं आपको इमोशन के बारे में बताऊंगा कि आपके साथ क्या क्या हुआ होगा उस समय और आपने क्या की होगी। तो टाटा मोटर का शायद 580 का कॉल option था, यही था ना, जो हमें हम लोगों ने लगा था कि इसको बढ़ना चाहिए, जो हमारा व्यू उस पर था।
तो उसको हमें चूज करने का पर्पज क्या था? पर्पज क्या था ये कि पहला वो मंथली टाइम फ्रेम पे बुलिश था। क्यों बुलिश था? यहाँ पे ये देखेंगे एक डोजी टाइप बनाकर वन टू कंफर्म कर चुका था, तो एक पहला एक हाइयर टाइम फ्रेम बुलिश था। तो जब भी आप कोई option की बाइंग करते हैं तो आपको ये देखना है कि उसका हाइयर टाइम फ्रेम कम से कम बुलिश, ठीक है। उसके बाद मैंने एक चीज ये देखा था कि इसकी तो मंथली क्लोजिंग है, इसके ऊपर इसकी मंथली क्लोजिंग हुई है, इसके, इसके इतना ही क्वार्टर तक आया है, क्वार्टर से भी ऊपर से ही निकल गया है और इसमें भी क्वार्टर से ऊपर निकल रहा है, तो इसका मतलब आगने वाले वक्त में भी यही करेगा। तो पहला ये देख लेना है। दूसरा weekly time frame, weekly time frame भी ठीक ठाक था और उसके साथ आपका डे टाइम फ्रेम, ये डेटा हम लोग यहीं पे 530 32 के आसपास था तो गेम को स्टार्ट किए थे। तो जब आप option की बाइंग करते हो तो आपको पहले कैश की चार्ट को देखना है, पोजिशनल की बात मैं कर रहा हूं। कैश के टाइम फ्रेम पे कॉल साइड अगर आप जा रहे हैं तो इन सभी टाइम फ्रेम पे आपको बुलिश होनी चाहिए। पोजिशनल ट्रेड की मैं बात कर रहा हूं, याद रखिएगा मैं इंट्राडे की बात बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूं। इंट्राडे डिफरेंट होता है, पोजिशनल डिफरेंट होता है। अब क्या हुआ कि आपको देखना है कि चार्ट क्या कर रहा है। तो चार्ट अगर आपका बुलिश है, ठीक है, मंथली पे वीकली पे, तो डे टाइम फ्रेम पे कहीं भी आपको बुलिश दिखता है तो आप उसको वहां पे परचेज कर सकते हो। अब कितना, कहां, कौन सा स्ट्राइक परचेज करें, स्ट्राइक सिलेक्शन सबसे बड़ी चैलेंज होती है। तो आपको देखना है कि भाई ये टाटा मोटर 530 31 चल रहा है तो 500 रुपए का stock है, तो कम से कम 10% ऊपर का तो हम आइडिया लगाएंगे ना, क्योंकि हम ओटीएम बाय कर रहे हैं तो 10% ऊपर का ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है पोजिशनल में। प्रीमियम गलने का तो खतरा है, लेकिन आपको पता है कि परसेंटेज वाइज प्रॉफिट तो हमें ओटीएम में ही होना है। हवा से जब चिप्स बनाएंगे तो पैसा बनेगा, है ना, हवा से चिप्स बनाएंगे तो पैसा बनेगा। ऐसे चिप्स लेते हैं तो बेटर है, अगर आपके पास पैसा है और आप रिस्क ज्यादा झेल सकते हैं तो आप आईटीएम की ओर जाइए जिसमें कि चिप्स हो, हवा कम हो, तो उसमें ज्यादा पैसा बनता है, बट उसमें रिस्क और रिवार्ड जो है बहुत ज्यादा फेवरेबल नहीं होता है कंपेयर टू ओटीएम। लेकिन आईटीएम बेस्ट होता है, धीरे धीरे आपको समझ में आएगा तो उस ओर जाएंगे। लेकिन कम पैसा जिनके पास है उनके पास एक लॉट आईटीएम लेने में चालीस हजार रुपया लगेगा, उनके पास है ही नहीं, उनके लिए तकलीफ है, पचास हजार लगेगा, तो उनको चाहिए छोटा आठ हजार, छह हजार, दस हजार का, पंद्रह हजार का बहुत हो गया, तो उसमें हमको भाई मिल जाना है, तो ओटीएम ये चीजें मिलती हैं। तो यहाँ इसको समझिए कि आप एटीएम भी ले सकते हैं, ओटीएम तो ओटीएम मैक्सिमम टेन परसेंट दूर का नहीं लेना है, मैक्सिमम टेन, कोशिश कीजिए फाइव टू सिक्स परसेंट के रेंज में ही रहे। लेकिन हमारे पास समय काफी ज्यादा था, मई महीना ही था, जून की एक्सपायरी स्टार्ट नहीं हुई थी, तो हमें लगा कि हम 10% का रिस्क ले सकते हैं क्योंकि टाइम हमारे पास ज्यादा है। टाइम कम है तो बिल्कुल एक दो परसेंट मिलेंगे, एटीएम मिलेंगे, लेकिन टाइम ज्यादा है तो हम पांच परसेंट दस परसेंट का रिस्क ले सकते हैं क्योंकि हमारे पास फोर्टी डेज के आसपास टाइम था। तो इसको देखते हुए हमने ओटीएम को सिलेक्ट किया था। तो आप भी पहले चार्ट को देख लीजिए, लेना है चार्ट में, कैश के चार्ट में सब कुछ बुलिश हो तो एक आप व्यू बनाएंगे कि हाँ बाजार है। अब सवाल है कि आपने बनाया और हम लोगों ने यहाँ बनाया और इत्तेफाक से या दुर्भाग्य से कहिए बाजार नेक्स्ट डे से ही पलटना शुरू हो गया।
और गिरते गिरते कहाँ आया, स्टेशन के पास। तो ये जो एवरी एरिया होता है ये एवरेज का एरिया होता है। ये जो एरिया होता है वो option की एवरेज का एरिया होता है कि इनकेस मान लीजिए आपने सात रुपए पे कोई option यहाँ परचेज किया है, वो स्ट्राइक यहाँ आ गया, तो आप क्या करेंगे कि इस स्ट्राइक को एवरेज ना करके उसके नियर स्ट्राइक को एवरेज करेंगे। जैसे अगर 580 के सी आपने परचेज कर लिया है और बाजार यहाँ गिर के आ गई है, तो आप 540, 550, 560 इन सब के option को परचेज करने का प्रयास कीजिए पांच परसेंट आगे का, क्योंकि हम यहाँ पे दस परसेंट तो यहाँ पे पांच परसेंट आगे का, मतलब 530, 540 कुछ भी हो सकता है। कभी भी सेम स्ट्राइक एवरेज नहीं करना है, उसको छोड़ दीजिए, अब नियर को कीजिए, option की एवरेज कर रहे हैं तो सेम स्ट्राइक एवरेज करने का रूल बहुत स्ट्रिक्ट है, बहुत रेयर केस में हम लोग करते हैं, या आपको काफी एक्सपीरियंस हो चुकी है तो करते हैं। नए लोग तो बिल्कुल भी नहीं, नए लोग नीचे आते जाइए अगर एवरेज करना है तो। तो यहाँ पे अगर हम एवरेज करते हैं तो होता क्या कि that is my SL area, ये हमारा एसएल एरिया भी है। क्यों? क्योंकि प्राइस एक बार इसके ऊपर ब्रेकआउट लिया था तो यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ पे एक बार एवरेज किया, फिर यहाँ गया, तो दोबारा इसके पास आएगा तो भी ऊपर जाने की संभावना होगी, क्योंकि प्राइस की नेचर होती है कि वो एक एवरेज को बार बार फॉलो करता है, और प्राइस और एवरेज जब दूर जाता है तो फिर एक बार अपने पास आएगा और फिर आगे जर्नी स्टार्ट करता है। तो इस एरिया में हम लोग एवरेज करते हैं और एसएल इसके नीचे एक या दो क्लोज, दो क्लोज बहुत होते हैं कि हमने यहाँ जो एवरेज किया और दो क्लोज अगर हो जाता है तो हम सारी पोजीशन को कट करके एक बार निकल जाएंगे, जो भी लॉस बुक हुआ हाथ जोड़ के पीछे हट जाएंगे, दूसरे को देखेंगे। ये आप हमेशा याद रखिएगा। तो एक कैश में हमारा एसएल एरिया होता है, ना कि हमारे option में एसएल एरिया होता है। बहुत लोगों ने पूछ रहे थे सर what is SL, मैंने कहा भाई कैश में एसएल होगा, option में नहीं हो सकता। option में मैं कह दूं किसी को दो तीन चार पांच कुछ भी और बाजार कुछ और रिएक्ट कर दे तो क्या करोगे, वो तो अलग अलग चीजों पर प्रभाव करेगा। तो कैश के चार्ट का एसएल का आप यूज कीजिए option की बाइंग में, और एवरेज पॉइंट की तरह भी उसका आप यूज कीजिए। तो अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो आपको रिस्क बहुत कम हो जाएगा, रिवार्ड बढ़ जाएगा, और उसके बाद वो प्राइस दोबारा ऊपर आती है और वो पैसा दे दिया, जबकि वो सेवन की चीज लगभग ढाई तीन रुपये तक आ चुकी थी। तो ये एक जर्नी है। तो जब भी आप option की बायर हो और बाइंग करते हो पोजिशनल, तो ये Chart Reading को जरूर एक बार देखना है, मंथली पे, वीकली पे, डे पे। सब कुछ ठीक है कॉल साइड, सब कुछ बुरा है तो put side. Target maximum ten percent दूर। अगर आपके पास पैंतालीस दिन का समय है तो टेन परसेंट दूर रहेंगे, अगर आपके पास तीस दिन का समय है तो छह परसेंट सात परसेंट दूर रहेंगे, अगर आपके पास उससे भी कम समय है तो चार से पांच परसेंट दूर रहेंगे। और आपके पास बिल्कुल अब समय नहीं है तो हम एटीएम पे आ जाइए, बिल्कुल समय मतलब नहीं कि बारह से तेरह तारीख के बाद सेम मंथ के option परचेज ही नहीं करनी है, आपको नेक्स्ट मंथ की option परचेज करनी है। भले लिक्विडिटी का भाव हो तो रुक जाइए, नहीं करेंगे, छोड़ देंगे, दस दिन ट्रेड नहीं करेंगे, पांच दिन नहीं करेंगे, लिक्विडिटी आएगी तो करेंगे, नहीं आएगा तो नहीं करेंगे। ऐसे बीस पच्चीस stock में लिक्विडिटी होती है, बाकी सब में धीरे धीरे लिक्विडिटी आती है, ठीक है। तो ये जरूर ध्यान रखिएगा, बारह तारीख के बाद कभी भी सेम मंथ के option को परचेज नहीं करना है। बारह से लेकर अठारह तारीख के बीच तक में लिक्विडिटी आ जाती है उस छह दिन में, उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे। रूल यही रखिएगा अगर आप बायर है तो।
तो इस प्रकार से आपकी रिस्क जो है काफी कम हो जाएगी। और आपको करना क्या है कि कम से कम पाँच से सात stock उठाना है और उन सात stock को चार्ट को देखना है और जो भी उसमें बेहतर लगेगा तो एक बास्केट बनानी है option Buying में। अगर आपकी कैपेसिटी है पाँच लॉट खरीदने की तो पाँच लॉट आप एक ही option को नहीं लेंगे, आप क्या करेंगे, एक एक लॉट पाँच अलग अलग stock के option को लेंगे। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इस बिजनेस में काफी अच्छा प्रॉफिट होगा, आपको निराश नहीं होना पड़ेगा। लेकिन एक का लेंगे तो आप फंस जाएँगे, तब आपको दिक्कत आएगी। तो ये बात इसमें भी लागू होता है कि बास्केट को आपको अपनाना है और इस प्रकार चलिएगा। दस बार अगर आप कोई ट्रेड लेते हैं, एक दो बार लॉस भी होगा, ऐसा कोई बिजनेस नहीं जो हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉफिट देगा पूरे वर्ल्ड में, तो एक दो बार इसमें भी लॉस होता है, बट वो बहुत माइनर सा होगा ना। हमने जो बाइंग किया उतना ही का होगा या उसके आसपास कहीं एसएल हिट हो गया तो हम निकल गए। मान लो हमने option कोई दस रुपए पे परचेज किया तो उसके तीन रुपए पे एक्सेल होगा, ढाई रुपए पे सेल होगा, कहीं होगा ना, ऐसा हो जाएगा तो हम निकल जाएँगे। ये चीज का ध्यान रखिएगा। दूसरी, अगर आप ओटीएम option बाय करते हैं, मतलब दस परसेंट दूर वाले, तो उसकी प्रीमियम काफी तेजी से गलते हैं या काफी तेजी से बढ़ते हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। तो वहाँ पे बिल्कुल एकदम स्पॉट का ही एसएल यूज कीजिएगा, कोई भी option यूज कीजिए स्पॉट का एसएल यूज कीजिए। लेकिन अगर आईटीएम, डीप आईटीएम option में जाते हैं, डीप आईटीएम मतलब जिसमें कि बिल्कुल हवा नहीं हो, ठीक है ना, तो उसमें आप उस option का एसएल रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो बिल्कुल तो डीप आईटीएम है। उसका हम फ्यूचर की जगह पे यूज करते हैं, वो option का यूज फ्यूचर की जगह पे किया जाता है, याद रखिएगा। वहीं पे वर्ड चला है लिमिटेड रिस्क अनलिमिटेड रिवार्ड, उन्हीं option के लिए है। तो ये आप ध्यान रखिए। और आगे से जब भी option की कोई बाइंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो इन चीजों का जरूर ध्यान रखिएगा पोजिशनल बाइंग में, तो जिससे क्या होगी कि आपको तकलीफ जो है काफी ज्यादा कम होगी। Option कोई भी बाइंग करने से पहले आपको कैश स्पॉट बताएगा कि कौन सा स्ट्राइक लेना है, ठीक है ना, स्पॉट देख लेना है और स्पॉट देख, क्योंकि स्पॉट बढ़ेगा तो सभी बढ़ेंगे, कोई भी option बढ़ेगा, आप कितनी भी दूर का ले लो, स्पॉट नहीं बढ़ेगा तो कोई नहीं बढ़ेगा। तो स्पॉट, और स्पॉट में यह भी ध्यान रखना है कि जो option मैं परचेज कर रहा हूँ स्पॉट को वहाँ तक जाने की संभावना हो तभी उस परचेज करना है। अगर उस स्पॉट को वहाँ जाने की तक की संभावना को कहीं से नहीं दिखे चार्ट में, तो उस option को नहीं परचेज करना, ठीक है ना। एक चीज को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए कि कितना गया, पाँच सौ छह था, पाँच सौ अस्सी कॉल option था, तो आपको लोग वहाँ तक तो गया ही, तो ये सब पे लागू होता है, ठीक है ना। बाकी तो option है तो एसएल वेसल जाना रहता है। दूसरी चीज के एक्सपायरी दिन के लिए मैं कुछ देख रहा हूँ बाजार में कि जो ट्रेड करते हैं खासकर option के बाहर, उनके लिए मैं कुछ अलग चीज बना रहा हूँ, डिजाइन कर रहा हूँ, बहुत ही बेहतर है। लेकिन मुझे लगता है कि तीन चार एक्सपायरी में उसको देख लूँ और जब काम करने लगे तो फिर मैं आपको बताऊं। जैसे आज ही रडार पे था चवालीस दो सौ का पुट, तो उसको भी मैं देख रहा था कि सेवेंटी सेवेंटी फाइव के रेंज में जब गया था तो कुछ बिहेवियर चेंज होती है बायर साइड से और बाजार उसी डायरेक्शन में हमेशा रहता है, पूरे एक्सपायरी उसी डायरेक्शन में हो जाती है। एक अच्छी चीज़ है, देखते हैं कि और क्या करता है। चार पाँच एक्सपायरी कुछ कर लें तो समझ में आ जाए, तो फिर मैं आप लोगों से मिलने का प्रयास करूंगा, ठीक है ना। तो इसको option Buying जब करते हैं तो घबराना नहीं है, आपको इन रूल को याद रखना है कि हमारा कैश है जो वही हमारा स्पॉट का प्राइस है जो हमारा एसएल की तरह काम करता है या एवरेज पॉइंट की तरह काम करता है। दूसरी चीज कि कभी ऐसा होता है कि कोई option गिर गया, आप लोग जल्दी बेच के भाग जाते हैं, ये तो ये चार्ट जब देखते रहेंगे तो आप जल्दी जल्दी नहीं भागेंगे, आपको खुद से डिफाइन होगा target, target as per emotion होता है, मतलब चार्ट देखिए, आपको जो समझ में आता है उसके अकॉर्डिंग कीजिए, नहीं समझ में आता है छोड़ दीजिए। कहीं भी आपको कोई ट्रेड में दुविधा की स्थिति हो, करूं या ना करूं, तो मैं कहता हूं सिंपल उसको छोड़ दो, क्योंकि आप उसको छोड़ दोगे तो आपको कहीं ना कहीं और बेहतर स्थिति आएगा। जहां भी दुविधा की स्थिति हो उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। तो ये काम आप लोग किया कीजिए और मुझे लगता है कि ऐसा करते हैं तो आपको बायर को बहुत बड़ा फायदा होगा। और फिजिकल क्लास में जो आ रहे हैं, तो चूंकि हमारे पास देखिए सीट बहुत कम है, तीस से लेकर पैंतीस लोग को मुश्किल से बिठा पाते हैं, पचास तक हो जाते हैं। तो आप लोगों का प्यार है, इतना विश्वास है, भरोसा है और कुछ भी नहीं है। और मैं भी अपने स्तर से प्रयास करता हूं कि जितना मैं मैक्सिमम दे सकता हूं, जितना मैं मैक्सिमम गाइड कर सकता हूं, मैं आप लोगों को करूं। और जो लोग भी आए हैं आज तक उन्हें चीज़ें पता होंगी कि मैंने क्या उनसे डिस्कस है, क्या बताना है, नहीं बताना है, वो खुद अपना बताएंगे, उन्होंने क्या सीखते हैं, नहीं सीखते हैं। अगर आपको कुछ अच्छा लगता है तो आप जरूर कमेंट में लिखिएगा, तो उससे हमें भी मोटिवेशन मिलेगी। और मैं इसको और चाहूँगा कि पूरे मंथ भर कर दूं ताकि रेगुलर लोगों का आना जाना रहे, आप लोगों से मिलना जुलना रहे। बट थोड़ा समय का अभाव रहता है, फैमिली मैन को अपनी अपनी परेशानियां हैं, तो उससे निपट लें। समय जैसे जैसे बढ़ता जाएगा मैं इसको कंटिन्यू और बढ़ाता चला जाऊंगा, दो से चार, छः, आठ, दस, देखते हैं। एक प्रयास है छोटा सा कि आप लोगों को एक ऐसी जगह मिले जहाँ पे बैठ के डिस्कस कर सके, समझें। और आगे से होगा कि पूरे ईयर भर का कैलेंडर ही दे देंगे कि इस इस डेट में होना है, तो उसको बढ़ा के हम दो की जगह पे चार, छः ऐसा कुछ दिन कर देंगे, तो वो भी आप लोगों को फायदा हो जाएगा। देखते हैं मैक्सिमम क्या हम डिलीवर कर सकते हैं नहीं, बट फिर भी यूट्यूब के माध्यम से भी आप लोगों को जितना भी पढ़ाने का काम होता है कर ही देते हैं प्रयास। और आप लोग भी सीख रहे हैं और मुझे लगता है कि पिछले दो ढाई सालों में आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा है, काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है। मेरे पास मैसेज आते रहते हैं आप लोगों के और काफ़ी अच्छा लगता है कि चलो एक आम आदमी भी सीख रहा है और काफ़ी बेहतर कर रहा है। आप में से बहुत लोग बहुत अच्छा भी कर रहे हैं, कुछ लोग बैक बेंचर हैं पर वो भी आगे आने के प्रयास कर रहे हैं, कुछ लोग समटाइम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं पर निराश नहीं होना है, सबके दिन आते हैं, आपका भी आएगा। और मैं तो जानता हूँ कि जो stock मार्केट में होते हैं उनका दौर आता है, उनका वक्त नहीं बदलता है, तो आपका भी आएगा।
शर्त है कि सही डायरेक्शन में पढ़िए और एक पे फोकस कीजिए, कोई एक चीज को समझिए और उसी पे आगे बढ़ते चले जाइए, ठीक है। एल्गो में देख रहा हूँ तो एल्गो में मुझे ये समझ में आया कि एल्गो में मैं जो जो चीजें कमांड दे देता हूँ सिर्फ उसी पे वो बात करता है, लेकिन और चीजें भूल जाता है। बट मैनुअल जाते हैं तो वहाँ हमारा ह्यूमन इंटेलिजेंस काम करता है और वो काफी बेहतर काम कर रहा है। वहाँ पे मैं छोटे छोटे एरर भी दिख जाते हैं। मैनुअल में रिजल्ट बहुत अच्छा आ रहा है, एल्गो में रिजल्ट आ रहा है अच्छा, बट जो चाहिए वो नहीं आ रहा है। लेकिन मैनुअल में बिल्कुल हम बेफिक्र वाली स्थिति होती है। जैसे आज भी आया था मैनुअल में ग्लेनमार्क वगैरह ये सब था, सब अच्छा पैसा दिया, निकल भी गया, उसके बाद गिर गया, क्या किया पता नहीं। तो बेहतर है, देखते हैं दस पंद्रह दिन और उसको वेट कर देख लेते हैं, दोनों का कंपेयर करके जैसा जो होगा उसके बाद हम फाइनल एक आप लोगों को बता देंगे। कुछ लोग कहते हैं कि सर एल्गो बता दीजिए, मैं रूल तो पहले बता भी चुका हूँ और भी बता दूंगा, आप उसके अकॉर्डिंग बनवा लीजिए किसी से भी, क्योंकि मुझे खुद नहीं है, मुझे तो दूसरे ने बना कर दिया है, आप ही में से कोई स्टूडेंट है तो मुझे कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं है। ओके चलिए, थैंक यू, फिर मिलते हैं आप लोगों से। और इसलिए मैं ज़्यादा समय आज नहीं लिया हूँ, जैसा डिस्कस करना था, खासकर बायर का जो परेशानी से दूर करना था, वो बायर परेशान थे कि सर Option में कैसे क्या करें, तो इसी प्रकार चार्ट देखिए Option में, और चार्ट बुलिश है तो कॉल साइड, बेरिश है तो पुट साइड। चार्ट को देखिए, चार्ट कैसे मानिए, आपको बहुत सारी परेशानियां दूर हो जाएगी, स्ट्राइक सिलेक्शन वगैरह सब कुछ, ठीक है ना। ये करके आगे बढ़िए, या चाहे तो बोलिंजर बैंड ब्लास्ट का आप एक स्कैनर बना लीजिए और उस स्कैनर पे ही पोजिशनल ट्रेड करना शुरू कर दीजिए। सबसे सिंपल है, उसमें थोड़ा सा रिस्क बड़ा होगा बट रिवार्ड भी काफी बड़े बड़े उसमें होंगे। तो थोड़ा सा रनिंग करके देखिए अपने एंड से, अकेला मैं ही क्यों करूं, आप भी थोड़ा सा करें तो बेहतर रिजल्ट आ सकता है। बट सब कुछ आसान है, मुश्किल कुछ भी नहीं है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मेहनत कितना करते हो, और आप मेहनत करते हो तो बढ़ जाओगे आगे। और मेहनत की बात सर देखो ना सर, कि आप ग्रेजुएशन करो, एमबीए करो, कोई भी पढ़ाई कर लो, आईआईटी करो, कुछ भी करो, तो मेहनत तो करना पड़ता है ना। पढ़ना तो उधर भी पड़ता है, पढ़ना इधर भी पड़ेगा, तो थोड़ी सी कर लीजिए। दूसरी चीज मैं एक और आपको बताता हूँ कि कुछ लोगों ने कहा कि सुनने में आया बहुत लोग कि सर stock मार्केट में सक्सेस रेशियो रेशियो कम, इवन सेबी भी कहती है कि stock मार्केट में सक्सेस रेशियो 89% यहाँ पैसा लूज करते हैं, 11% पैसा बनाते हैं बाजार में। ठीक है, इतना तो आप लोग को ज्ञान होगा। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि पूरे हमारे इंडिया में ऐसा एक भी प्रोफेशन बता दो, एक भी जिसकी सक्सेस रेशियो stock मार्केट से ज्यादा हो। आप देखते होंगे यूपीएससी की तैयारी हजारों लोग करते हैं, कितने लोग सिलेक्ट होते हैं, सक्सेस रेशियो क्या है आप खुद कैलकुलेट करके बताइएगा। एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट वो भी है या नहीं है? तो क्या हम आईएएस बनना छोड़ दें? आप जाइए सब इंस्पेक्टर वगैरह के जॉब के निकले या टीचर के निकले, किसी की वैकेंसी, लाखों फॉर्म अप्लाई होते हैं, कितने क्वालिफाई करते हैं?
पूरे एक डाटा है कि भाई जितने बिजनेस हम लोग स्टार्ट करते हैं तो तीन साल में स्टार्ट के हुए लगभग 80 से 90 परसेंट बिजनेस क्लोज हो जाते हैं, 10 से 15 परसेंट लगभग सर्वाइव कर पाते हैं, बाकी सब बंद हो जाते हैं नए नए जो भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो हर जगह फेलुअर और पास तो लगा हुआ है, बट उन्हीं के बीच हमें मेहनत करना है, हमें सीखना है, समझना है बाजार को। और सीखना समझना मीन्स ये नहीं कि हम चलो जी सिर्फ मोटी मोटी बुक्स पढ़ लेते हैं। stock मार्केट की लर्निंग बिल्कुल अलग है, क्योंकि ये, ये थोड़ा सा डिफरेंट पार्ट है। यहाँ पे पैसा ही सब कुछ है, मतलब पैसा ही यहाँ पे आपको लगाना है, पैसा ही प्रॉफिट है, पैसा ही कस्टमर है, पैसा ही सब कुछ है आपका, एवरीथिंग इज मनी। तो जहाँ एवरीथिंग इज मनी हो जाता है, जैसे पैसा ही दिया जाता है, लिया जाता है, हर कुछ, तो वहाँ पे इमोशन हंड्रेड परसेंट होता है। तो इमोशन हंड्रेड परसेंट होगा तो वहाँ लालच हंड्रेड परसेंट होगा, और लालच होगा तो वहां पे उस लालच को कंट्रोल करने में जो टाइम लगता है ना, उसी को कहते हैं कि एक लर्निंग फेज एक्सपीरियंस गेन करना है। फिर आपकी आंखें भी ट्रेंड हो जाती हैं चार्ट पे, डाटा पे, fundamental पे, जो भी चीज हो आप उसके अकॉर्डिंग जाते हैं। हर व्यक्ति का स्टाइल अलग होता है। कोई व्यक्ति है जो fundamental एनालिसिस करके इन्वेस्ट करता है, कोई व्यक्ति tecnical एनालिसिस करके इन्वेस्ट करता है, कोई व्यक्ति को होता है कि दो महीने भी रख ले बुखार हो जाता है, कोई व्यक्ति दस दस साल रख ले वो कहता है कि अभी तो रखा ही कहाँ है, बेचेंगे ही नहीं, हम पूरी उम्र तक नहीं बेचेंगे। तो हर प्रकार के अलग हैं, कुछ हैं कि option के बायर हैं, स्कैल्पर, हर दुकान भी यहाँ अलग अलग है। तो आपको अपने इमोशन को पहले आइडेंटिफाई करना है कि आपको क्या सूट करता है, और आपको सूट करता है वो आपके कैपिटल के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, आपके माइंडसेट के अकॉर्डिंग, आपकी नॉलेज के, तब जाकर आगे बढ़ेंगे। Option में आप बाइंग करते हो तो एक चीज बहुत बड़ी गलती क्या करते हो आप लोग, मैं देखता हूं कि कोई चार रुपए के option लिए तो अगर वो आठ नहीं हो गया, बारह नहीं हो गया तो option बढ़ा ही नहीं। अरे यार तुम इसको देखो परसेंटेज वाइज क्या मिलता है, उस पर आगे बढ़ो ना। चार का पांच हुआ तो पच्चीस परसेंट बढ़ गया। एक ट्रेडर ये सोचता ही नहीं, हर बार आपको चार का आठ नहीं मिलेगा, दस नहीं मिलेगा, हर बार नहीं मिलेगा, कुछ समय मिलेगा, लेकिन बाकी समय अगर छोटे आपके परसेंटेज वाइज जाते हो तो आपको बेहतर रिटर्न मिलता है। तो आपको वहां पे ये भी देखना है, तब आप जाकर इसमें आगे छोटे छोटे पहले प्रॉफिट ले लेकर भाग भागिए, तब जाकर मिलेगा। जहां सपोर्ट कैश का सपोर्ट पे खड़ा है वहां option के ले लिए, कैश ने सपोर्ट ब्रेक किया, भाग गए। तो ये सब आदत थोड़ा सा निकालिए, अपने नेचर को चेंज कीजिए, मार्केट आपको फिर चेंज कर देगा, फिर आपको आगे बढ़ा देगा। ये बाजार क्या है, पैसे का समंदर है, और समंदर कहता है कि पहले सीख के आओ हमारे पास, नहीं तो जो लोटा लेकर आए हो पानी लेने, वो लोटा भी रख लेंगे और तुम्हें भी रख लेंगे, कुछ नहीं जा पाएगा। तो ऐसा है बाजार।
कोई नहीं, सब लोग करेंगे, जीतेंगे, सीखेंगे, सबको ऐसे करना है, सीखते रहिए। चलिए मिलते हैं फिर आप लोगों से बेहतर। और बाजार को भली बात समझे, रेजिस्टेंस पे खड़ा है मार्केट, यही इसका रेजिस्टेंस पॉइंट है, मंथली टाइम फ्रेम का रेजिस्टेंस है। तो अगर इसके ऊपर बलिंजर बैंड ब्लास्ट करेगा तो यहाँ पे आप फिर बुल बनेंगे, लेकिन यहाँ पे आगे साइड की पोजीशन को खाली करके रखिए, बुल साइड की पोजीशन को हटा के रखिए। इसका मतलब ये नहीं है कि बाजार गिर जाएगी। डे टाइम फ्रेम पे जब तक हिलेगा मिलेगा, सेल में नहीं आएगा, ट्वेंटी एस में ब्रेक करके दो क्लोज नहीं करेगी, बाजार में कोई बड़ी गिरावट आने की संभावना नहीं है, ठीक है। और बैंड ब्लास्ट कर जाता है ऊपर वीकली बेसिस पे भी आगे, तो गो हेड, फिर लॉन्ग आगे बढ़ेंगे, फिर उन्नीस हजार पांच सौ साठ तो अपना है ही, वो फंसते हुए आ जाएगा, एक एक डेढ़ महीने के अंदर ही आ जाएगा, फिर ज्यादा समय थोड़े लेगा, एक से डेढ़ महीने में आ जाना है। काफी फास्ट मोमेंटम आती है जब भी ऐसी कुछ होता है, क्योंकि ब्रेकआउट जोन होगा ना। तो चलिए ऐसा कुछ होगा तो हम फिर आपसे अपडेट करेंगे। Thank you. तो सेवा समाप्त करते हैं। जो समझ में आज कुछ भी चार्ट वगैरह में ज्यादा हमने नहीं दिखाया, मुझे लगा आपसे आज बात करनी चाहिए, बतानी चाहिए कि ये चीजें करनी है, ये नहीं करनी है, शायद आपका काम का हो। और option में चार का आठ, आठ का बारह के चक्कर में मत रहिए, चार से हुआ पांच हो गया, छह हो गया, अपना दुकान बंद करो, भागो, फिर नीचे आएगा देखेंगे सपोर्ट के पास, नहीं तो दूसरे में जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।